Hello everyone, welcome back to your channel useful tips. Friends, अगर आप कटिंग से नया प्लांट ग्रो करना चाहते हैं और वो cuttings आपकी सक्सेसफुल नहीं होती हैं तो आप एयर लेयरिंग से भी नया प्लांट ग्रो कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे मैंने Double Jasmine पर एयर लेयरिंग की है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि आगे आने वाली वीडियोज़ की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो ये एक मेरा Double Jasmine का प्लांट है जिसकी एक ब्रांच पर हम एयर लेयरिंग करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको इसकी एक पुरानी ब्रांच दिखाती हूँ जिस पर मैंने फ़र्स्ट टाइम एयर लेयरिंग की और इसके मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले। तो पहले मैं इसे आपको प्लांट से कट करके बताती हूँ कि किस तरह से इस पर न्यू रूट्स डेवलप हुई हैं। तो ये देखिए, अभी एक महीने पहले मैंने इस पर एयर लेयरिंग की थी और एक महीने में ही इसमें काफ़ी सारी रूट्स डेवलप हुई हैं। तो अब इसको हमने किस तरह के Soil मीडियम में लगाना है जिससे हमारी कटिंग आगे जाके ख़राब ना हो, इसको मैं वीडियो में आगे आपसे शेयर करूंगी। लेकिन इससे पहले हम देख लेते हैं कि किस तरह से मैंने इस पर एयर लेयरिंग की थी। तो सबसे पहले एयर लेयरिंग के लिए मौसम, तो अगर आप बारिश के मौसम में एयर लेयरिंग करेंगे तो इसमें बहुत जल्दी से रूट्स डेवलप होती हैं। सेकंड चीज़ है इसके लिए स्टेम का सिलेक्शन। तो इसके लिए कम से कम एक से दो साल पुरानी स्टेम को लें और साथ ही वो स्टेम हेल्दी भी होनी चाहिए। अब इस स्टेम के एक से दो इंच तक के मैक्सिमम पोर्शन को हम सेलेक्ट कर लेंगे और किसी शार्प ऑब्जेक्ट से हम इसकी बाहर की लेयर यानी जो इसकी बाहर की छाल है उसको हम निकाल लेंगे। इसके बाहर की छाल निकालने के बाद इसके बाहर हम थोड़ा इस तरह से घिसेंगे जिससे कि इस पर जो रेशे लगे हुए हैं वो निकल जाएं। इसको अच्छे से करने के बाद अब हमें चाहिए एक ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन, दो तीन रबर बैंड और एक थ्रेड। अगर आपके पास मॉस या फिर Cocopeat नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम सिर्फ इसमें गीली मिट्टी का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर पहले मिट्टी को गीला कर लें और फिर उसको इस पॉली बैग में डाल लें। हमने मिट्टी में पानी इतना नहीं डालना है कि जिससे वो हाथ में भी हम ना पकड़ सकें। पानी इतना होना चाहिए कि मिट्टी में अच्छी खासी नमी हो, लेकिन साथ ही हम मिट्टी को हाथ से भी पकड़ सकें। अब इसमें मिट्टी डालने के बाद मैंने इसको ऊपर से टाइटली रबर बैंड से बांध दिया है। अब इस पॉली बैग के बीचों बीच में हम एक कट लगा लेंगे और थोड़ा बहुत हम इसके बीच में स्पेस भी बना लेंगे, क्योंकि हमने जो एयर लेयरिंग के लिए स्टेम तैयार की है उसके इस पोर्शन को हमने इस स्पेस पे लगाकर इस पॉलीथीन को स्टेम पर बांधना है। तो अभी इसको मैंने थ्रेड के हेल्प से जो हमारा एयर लेयरिंग का स्टेम का पोर्शन है उस पर अच्छे से बांध लिया है। अभी आप देखो कि इसका जो ऊपर और नीचे वाला पोर्शन है बिल्कुल मैंने टेप से बंद नहीं किया है, क्योंकि बारिश का मौसम है, कभी बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश होती है दो तीन दिन तक और कभी एक दो दिन धूप भी बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। तो अगर एक्स्ट्रा पानी जो अगर इसके ऊपर अंदर से चला भी गया है तो वो बाहर निकल आएगा और अगर आपको लगता है कि कभी Soil ड्राई हो गई है तो भी आप इसको ऊपर से स्प्रे कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, कोई हमारी स्टेम ख़राब नहीं होगी। तो अभी Air layering किए हुए से 25 दिन ही हुए हैं और इस पॉलीथीन के अंदर जो आप ये वाइट डॉट देख रहे हैं ये इसकी रूट ही है। तो अब इसके अंदर यानी कुछ रूट्स तो ज़रूर डेवलप हुई हैं। अभी कितनी डेवलप हुई हैं इसके लिए हम इसको प्लांट से कट कर कर अलग कर लेते हैं। तो इस पर लगा हुआ जो ये थ्रेड है इसको मैं अलग कर लेती हूँ। तो फाइनली अभी देख लेते हैं कि इसके अंदर रूट्स कितनी ज़्यादा डेवलप हुई हैं, कितनी हमारी ये सक्सेसफुल रही है। तो ये देखिए इसमें काफ़ी सारी रूट्स डेवलप हुई हैं। तो एयर लेयरिंग का सबसे अच्छा फ़ायदा ये रहता है कि इसमें रूट्स डेवलप होते हुए साथ ही इसको नीचे से प्लांट्स के न्यूट्रिएंट्स भी मिलते रहते हैं। तो अभी अगर एक दो रूट्स इसकी टूट गई हैं या थोड़ी बहुत Soil इसकी निकल गई है तो भी ये ईज़िली नए पॉट में सर्वाइव कर लेते हैं। तो अब बात करते हैं इसके लिए पॉटिंग मिक्स की। तो इसके लिए 80% मैंने नॉर्मल गार्डन Soil को लिया है, 10% मैंने Cocopeat ऐड किया है जिससे इसकी रूट्स और भी अच्छे से ग्रोथ कर पाएँ, और 10% मैंने कंपोस्ट को लिया है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स करके फिर किसी भी गमले में आप अपना प्लांट लगा सकते हैं। लेकिन क्योंकि प्लांट अभी नया है तो प्लांट स्ट्रेस में ना आए, इसलिए आप प्लांट की मैक्सिमम लीव्स को इस टाइम पे हटा दें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको ये ज़रूर पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर किसी नई यूज़फुल वीडियो के साथ। Till then bye bye and thank you for watching.